वे लोग सबाचुनाफ दोहजार चौबिस के बीच केंद्री ग्रे मंत्री अमिद्शा ने विपक्षी दलो के इंडी अलाइंस पर बड़ा हमला बोला है अमिद्शा ने इंडी अलाइंस से कहा है कि वो बताएं कि उनका प्रधान मंत्री पत का उमिद्वार कौन है केंद्री ग्रिमंत्री अमिर्ट शाह ने ये भी कहा कि इस देश ने तीन दशकों तक अस्थिर्टा की कीमत चुकाई तीन दशकों तक अस्थिर सरकारे चली लेकिन पिछले दस गर्षों में देश को एक मजबूत नेतरित्म मिला है देश को स्थिर्ता मिली है ग्रिह मंत्री अमिर शाह ने कहा कि भारत में तीन दशक तक अस्थिर सरकारी चली है निर्बर प्रधान मंत्री चले लेकिन दस साल से देश को एक मजबूत नेतरित मिला है शाह ने कहा कि मैं देश की जनता को मन पूर्वक अपील करना चाहता हूँ कि इसकी कोई संभावना है ही नहीं लेकिन अगर इंडियागर्ड बंधन को बहुमत मिलता भी है तो देश की जनता जरूर सोचे इसका प्रधान मंत्री कौन बनेगा दिखे इस देश ने तीन दसक तक अस्थीरता की किमत चुकाई है तीन दसक तक अस्थीर सरकारे चली निर्बल प्रधान मंत्री चले दस साल से देश को एक मत्बूत निटू तो मिला है तीरता मिली है नकेवल राधनीतिक स्थीरता नितियों के बारे में और विकास के कार्यकमों के बारे में 20 स्थीरता मिली है अब इंडी अलाइंस अगर एक कहता है कि एक साल सरत्पवार बनेंगे, एक साल मंता जी बनेगी, एक साल स्टालिंग बनेंगे, कुछ बचेगा तो राहुल जी बन जाएंगे, इस तरह से देश नहीं चलता है। मैं देश की जन्ता को मन पुर्वक अपिल करना चाहता हूं, कि अगर कोई संभावना है यही नहीं, मगर अगर इंडी अलाइंस को बहुमत मिलता है, तो देश की जन्ता जबूर सोचे, इसका प्रधान मंत्री कौन बनेगा। एक एक साल में प्रधान मंत्री, एक कोई परचुरं की दुकान नहीं है, जिसको अपनी हिस्सेदारी के इसाब से चलाया जा सकी। यह देश है, यह देश को दुनिया का नेत्रूतों करना है, इसका निती मिरधारन, इसका विकास, इसकी सुरक्षा की परिष्टिती, इसके अर्थितंतर का विकास, एक लंबे समय तक एक निती के साथ सात्त्य पूर्ण तरीके से चलना चाहिए, और केवल और केवल देश की जनता ने भारतिय जनता पार्टी और NDA को दी मोदी जी को प्रधान मंत्री बनाया इसके फल हमने देखे हैं देश सुरक्सित हुआ है समरूद हुआ है नीती निर्धारन लोका भी मुख और सपश्ट हुआ है और दुनिया भर में देश का सन्मान बढ़ा है मुझे पुरा विश्वास है 130 करोड की हमारी जनता तीसरी बार प्रधान मंत्री जी को मेंडेट देगी और बड़े बहुमत के साथ दो बार जो मेंडेट दिया है इससे भी बढ़चर कर बड़े बहुमत देकर हमें चीताएगी